Hello students, welcome back to my channel be learning. तो स्टूडेंट्स, आपका क्लास 11th का चैप्टर चल रहा था एंजाइम, Class 11th biology में। इस चैप्टर के मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए और सभी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मैं इस चैप्टर में आपको एंजाइम की डेफिनेशन, उसके विशेषताएं, उसकी हाइपोथेसिस जो इस चैप्टर में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ताला चाबी परिकल्पना और प्रेरित आसंजन परिकल्पना, दोनों कंप्लीट करा चुकी हूँ। आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस चैप्टर की लास्ट वीडियो है एंजाइम को प्रभावित करने वाले कारक। इस चैप्टर में से आपका लॉन्ग क्वेश्चन आता है और इस चैप्टर में से शॉर्ट क्वेश्चन भी आते हैं। तो देखो आपका एक क्वेश्चन कैसे आता है, या तो आपका ऐसा आ जाएगा कि एंजाइम क्या है और इसकी विशेषताएं बता दीजिए तीन नंबर में। तो मैंने आपको एंजाइम क्या होते हैं ये भी करा रखा है और विशेषताएं क्या होती हैं ये भी करा रखा है, ठीक है। दूसरे टाइप से क्वेश्चन लॉन्ग में कैसे आता है कि एंजाइम क्या होते हैं, एंजाइम की क्रियाविधि दीजिए। क्रियाविधि में टू परिकल्पनाएं हैं, एक लॉक की जिसे बोलते हैं हम ताला चाबी परिकल्पना, एक प्रेरित आसंजन परिकल्पना। ये दोनों मैं आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है। और एक लास्ट इसमें टॉपिक आता है कि एंजाइम को प्रभावित करने वाले कारक, मतलब जो एंजाइम की एक्टिविटी है उसे कौन-कौन से कारक हमें प्रभावित कर रहे हैं, ठीक है। तो एंजाइम को प्रभावित करने वाले कारक, तो आप पहले क्वेश्चन पढ़ोगे, क्वेश्चन में क्या-क्या पूछा है, एंजाइम क्या है ये तो लिखा आएगा, इसमें आपको एंजाइम की डेफिनेशन लिखनी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन उससे क्या ऐड है, उसमें परिकल्पना पूछी है या फिर फैक्टर पूछे हैं, फैक्टर या फिर उसकी विशेषताएं पूछी हैं। तो इस चैप्टर में मैं सब कंप्लीट करा चुकी हूँ, आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, ठीक है। तो आपका तीन नंबर में अलग से भी पूछा जा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है कि एंजाइम को प्रभावित करने वाले कारक की जो एंजाइम की एक्टिविटी है या फिर क्रियाशीलता है उसको कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो प्रभावित कर रहे हैं, ठीक है। तीन नंबर में आता है, इसमें आपको छः हेडिंग या पाँच हेडिंग देकर आओगे आप तीन नंबर में। फर्स्ट हेडिंग है, पहले लिखेंगे आपकी एंजाइम की एक्टिविटी को फॉलोइंग फैक्टर प्रभावित करते हैं। एक्टिविटी मतलब क्रियाशीलता, ठीक है। तो फर्स्ट हेडिंग है टेम्परेचर या फिर ताप जिसे बोलते हैं, टेम्परेचर। वॉन्ट ऑफ, ये साइंटिस्ट है, आप इसको अंडरलाइन करके आएंगे एग्जाम में। जो चीज़ें मैंने अंडरलाइन की हैं वो आप एग्जाम में सब पूरी थ्योरी ब्लू पेन से लिखेंगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप उन्हें ब्लैक पेन से लिख कर आओगे। कलरफुल पेन का यूज़ आप ओनली डायग्राम्स में करोगे बायो में, ठीक है। तो वॉन्ट ऑफ ये साइंटिस्ट थे के अकॉर्डिंग ईच एंजाइम, ईच मतलब प्रत्येक एंजाइम, प्रत्येक एंजाइम का एक ऑप्टिमम, ऑप्टिमम एक निश्चित पर्टिकुलर एक टेम्परेचर होता है। मतलब कोई भी एंजाइम है, जो हमारे enzymes हैं उनका एक ऑप्टिमम या फिर पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है जिस पे वो एक्टिव रहते हैं, ठीक है। इससे लो टेम्परेचर पर एंजाइम एक्टिव नहीं होते, ठीक है।
एंजाइम 10 से 55 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर के मध्य ये एक्टिव होते हैं। मतलब जो हमारा enzymes हैं उनका जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है वो क्या हो गया, 10 टू 55 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। अगर इससे लो टेम्परेचर हुआ तो एंजाइम इनएक्टिव हो जाएंगे, क्रियाशील नहीं होंगे, ठीक है। टेम्परेचर के मध्य ये एक्टिव होते हैं बट 60 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक, अधिक 55 से अगर ऊपर हुआ, 56 है तो एक्टिव रहेंगे, लेकिन बाई चांस 60 से भी ऊपर पहुंच गया तो ये डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। सिक्सटी पर, 60 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक टेम्परेचर पर ये नष्ट हो जाते हैं। तो टेम्परेचर फर्स्ट फैक्टर क्या था, टेम्परेचर, कि जो हमारे एंजाइम हैं उनके लिए एक ऑप्टिमम या फिर एक निश्चित टेम्परेचर होता है जो है 10 से 55 डिग्री सेंटीग्रेड। ये आपका ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है कि जो एंजाइम है वो किस टेम्परेचर पर एक्टिव होते हैं, क्रियाशील होते हैं, तो आपके ऑप्शन में 10 टू 55 के बीच की जो भी डिजिट होगी चेंज भी करके दे सकते हैं, तो आपको उस पर टिक कर देना है। या फिर पूछते हैं कि एंजाइम कौन से टेम्परेचर पर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो 60 डिग्री सेंटीग्रेड से अगर ऊपर हो जाए टेम्परेचर तो एंजाइम नष्ट हो जाते हैं। तो टेम्परेचर कैसे इफेक्ट कर रहा है कि जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है वो 10 टू 55 डिग्री सेंटीग्रेड है, इससे ज़्यादा होने पर एंजाइम डिस्ट्रॉय मतलब नष्ट हो रहे हैं, और इस टेम्परेचर से कम होने पर हमारे एंजाइम क्रियाशील नहीं हो रहे हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। तो ये था first heading temperature. Second important है ऑप्टिमम पीएच। ऑप्टिमम माने निश्चित पीएच, कि किस पीएच पे हमारे एंजाइम एक्टिव होते हैं, किस पर इनएक्टिव होते हैं, ठीक। तो ईच एंजाइम एक स्पेशल पीएच वैल्यू पर हाईली एक्टिव होता है, मतलब प्रत्येक एंजाइम का एक पर्टिकुलर, एक निश्चित क्या होता है, पीएच वैल्यू होती है जिस पर वो एक्टिव होते हैं, ठीक है। स्पेशल पीएच होता है जिस पे वो हाईली एक्टिव होते हैं, ठीक है, जो उसका ऑप्टिमम पीएच कहलाता है। अगर आपकी 1 नंबर में डेफिनेशन आती है कि ऑप्टिमम पीएच क्या होता है एंजाइम का, या फिर हिंदी में लिखा आता है कि किसी भी एंजाइम का निश्चित पीएच क्या होता है, तो आप ये डेफिनेशन लिख सकते हो कि प्रत्येक एंजाइम एक स्पेशल पीएच पर क्या होता है, हाईली एक्टिव होता है, हाईली बहुत ज़्यादा उच्च क्रियाशील होता है, और जो उसका क्या कहलाता है, ऑप्टिमम पीएच कहलाता है। तो अगर अब आपकी 1 मार्क्स में डेफिनेशन आती है ऑप्टिमम पीएच की, तो आप ये लिख सकते हो, ठीक। इस ऑप्टिमम पीएच एक्टिविटी के कम या अधिक होने पर रिएक्शन रेट कम हो जाती है, मतलब ऑप्टिमम पीएच रिएक्शन में बहुत मेन रोल प्ले करता है। अगर ये ज़्यादा हो जाता है या कम हो जाता है, ऑप्टिमम पीएच बढ़ रहा है तो भी रिएक्शन में चेंज होगा, ऑप्टिमम पीएच कम हो रहा है तो भी। तो इस लाइन में यही लिखा था कि इस ऑप्टिमम पीएच एक्टिविटी में के कम या अधिक होने पर रिएक्शन का रेट कम हो जाता है। मतलब अगर हमारा ऑप्टिमम जो पीएच है वो ज़्यादा या ऑप्टिमम मतलब एक निश्चित, एक सर्टेन, अगर उससे ज़्यादा हो रहा है या उससे कम हो रहा है तो जो हमारी रिएक्शन का रेट है, रिएक्शन की जो दर है जिसे बोलते हैं, वो चेंज हो जाती है। तो ऑप्टिमम पीएच बहुत ज़रूरी है किसी भी केमिकल रिएक्शन में, ठीक है। तो एंजाइम जो है उसका मोस्टली पीएच क्या होता है, 7.0 पीएच पर हाईली एक्टिव होते हैं। ये आपको ऑब्जेक्टिव में बहुत बार पूछा जाता है कि जो एंजाइम है वो किस पीएच पर एक्टिव होते हैं, तो 7.0 पीएच पर। तो ऑप्टिमम पीएच क्या हो गया कि कोई भी पीएच, कोई भी एंजाइम एक स्पेशल पीएच वैल्यू पर क्या हो रहा है, एक्टिव हो रहा है। अगर इस ऑप्टिमम पीएच या निश्चित पीएच वैल्यू में कोई भी चेंज हो रहा है, ज़्यादा हो रही है या कम हो रही है, तो जो रिएक्शन की दर है या फिर जिसे इंग्लिश में बोलते हैं रिएक्शन की रेट है, वो क्या होती है, बदल जाती है या फिर चेंज हो जाती है। मोस्टली एंजाइम ये आप याद रखोगे 7.0 पीएच होता है एंजाइम का ऑप्टिमम पीएच या फिर निश्चित पीएच। नेक्स्ट हेडिंग है थर्ड, एंजाइम कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन मतलब सांद्रता, ठीक है, एंजाइम की कंसंट्रेशन। तो एंजाइम की कंसंट्रेशन में ग्रोथ होने से केमिकल रिएक्शन इंड्यूस्ड होती है और प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है। जैसे अगर किसी भी एंजाइम की कंसंट्रेशन इंक्रीज़ हुई, बढ़ी, इंक्रीज़ मतलब बढ़ना, डिक्रीज़ मतलब कम होना, ठीक है, कंसंट्रेशन में ग्रोथ होने पर जो केमिकल रिएक्शन है वो इंड्यूस्ड होती है। मतलब जो केमिकल रिएक्शन है, अगर आपका एंजाइम की कंसंट्रेशन बढ़ा दी जाए किसी भी केमिकल रिएक्शन में या फिर एंजाइम की कंसंट्रेशन बढ़ जाए तो क्या होगा, जो केमिकल रिएक्शन की रेट है या फिर दर है वो बहुत जल्दी से बढ़ जाएगी। जितनी जल्दी रेट बढ़ेगा उतना ही प्रोडक्ट जल्दी बनेगा। तो इस लाइन में यही लिखा हुआ है कि एंजाइम की कंसंट्रेशन में ग्रोथ होने से केमिकल रिएक्शन इंड्यूस्ड होती है और प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग है इनऑर्गेनिक आयन। इनऑर्गेनिक आयन, इसमें K positive, M G positive, C L negative E T C, potassium, magnesium and chloride, ठीक है, potassium, magnesium, chlorine E T C की स्मॉल अमाउंट एंजाइम की एक्टिविटी को प्रभावित करती है। मतलब जो हमारा पोटेशियम है, मैग्नीशियम है और जो क्लोरीन है, इनकी बहुत स्मॉल, स्मॉल अमाउंट ही क्या है, एंजाइम की एक्टिविटी को चेंज कर देती है या फिर प्रभावित करती है। तो अगर आपका एग्ज़ाम में आता है या आपके टीचर भी पूछते हैं कि कौन से ऐसे इनऑर्गेनिक आयंस हैं जो एंजाइम की एक्टिविटी को चेंज कर देते हैं, तो K positive, M G positive and C L negative, ठीक है। नेक्स्ट है inhibitors, N I N H I B I T U R S. Inhibitor होता है रोकने वाला, ठीक है, रोकने वाले को बोलते हैं हम इनहिबिटर। जैसे ये एंजाइम की एक्टिविटी को इनहिबिट करते हैं, इनहिबिट मतलब एंजाइम की एक्टिविटी को रोक देते हैं या स्टॉप कर देते हैं, तो इनहिबिटर बोलते हैं उसे। तो ये एंजाइम की एक्टिविटी को इनहिबिट रोक करते हैं या फिर रोकते हैं, एज जैसे chlorine, F E, H G, C U.
क्लोरीन हो गया, F E iron, H G mercury, C U copper. E T C inhibitor के फॉर्म में वर्क करते हैं। अब आप देखो जो इनऑर्गेनिक आयन जो एंजाइम की एक्टिविटी को प्रभावित कर रहे थे वो थे K positive, M G positive, C L negative. Inhibit जो एक्टिविटी को बिल्कुल स्टॉप कर रहे हैं वो कौन से हैं? वो हैं क्लोरीन, आयरन, मरकरी, कॉपर। तो ये आपको याद रखने हैं क्योंकि जो ये आयंस दिए हुए हैं ये आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं और कारक में आपको ये अंडरलाइन करके लिख के आने हैं। नेक्स्ट हेडिंग है एक्टिवेटर्स। एक्टिवेटर्स बढ़ाने वाली क्रियाशीलता को बढ़ा रहे हैं। इनहिबिट जो क्रियाशीलता को रोक रहे हैं, एक्टिवेटर्स जो क्रियाशीलता को बढ़ा रहे हैं। ये एंजाइम की एक्टिविटी को इंक्रीज़ करते हैं। एक्टिवेटर्स, इनका नाम ही एक्टिवेटर है, तो ये क्या कर रहे हैं, एंजाइम की एक्टिविटी को इंक्रीज़ कर रहे हैं। तो ये थे आपके फाइव फैक्टर्स। अभी ग्राफ देख लेते हैं। ग्राफ देखो, जो ये ग्राफ है, एक है टेम्परेचर वाली हेडिंग का, ओके, और एक है आपका ऑप्टिमम पीएच का। ये मैंने स्पेस की वजह से यहाँ पर बनाए हैं। आपको एग्जाम में कैसे करना है, टेम्परेचर हेडिंग लिखोगे, उसके बाद टेम्परेचर वाला ग्राफ बनाओगे। नेक्स्ट हेडिंग ऑप्टिमम पीएच लिखोगे, फिर ऑप्टिमम पीएच वाला ग्राफ बना कर आओगे। मैंने स्पेस की वजह से साइड में बनाए हैं, आपको एग्जाम में हेडिंग के नीचे ही बनाने हैं। अब ग्राफ देख लेते हैं। ये है effect of temperature on enzyme, कि टेम्परेचर का कैसे इफेक्ट पड़ रहा है वो हमें ग्राफ में शो करना है। तो सबसे पहले हमें एक ग्राफ बनाना है, इधर लिखना है ऊपर की साइड रिलेटिव एक्टिविटी, ठीक है, नीचे लिखना है आपको टेम्परेचर और ऐसे एरो लगाना है। ये पूरे ग्राफ का नाम है effect of temperature on enzyme. तो हमने ऊपर पढ़ा था कि 10 से 55 डिग्री के मध्य एक्टिव होते हैं, तो हमने यहाँ से 10 से लेकर 80 तक की डिजिट लिख ली और 40 पर डैश करके दो पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया ग्राफ को। एक साइड 10 से 40 हो गया, एक बार 40 से 80 हो गया। तो 55 तक था आपका एक्टिव, तो इसमें क्या करा है, 40 तक तो दिखा दिया है ऑप्टिमम टेम्परेचर, जो निश्चित टेम्परेचर है वो वहाँ उसके नीचे लिखा है हमने एक्टिव। 40 के बाद, या फिर आप इसे 50 तक भी कर सकते हो, लेकिन जिससे आपका इक्वल बैठे इस वजह से हमने 40 पे ही डैश कर दिया। तो 40 के बाद कम्प्लीटली इनएक्टिव, ठीक है। आप समझ रहे हो क्या ये ग्राफ में कैसे लिखा है? जब हमें पता है कि इसका ऑप्टिमम टेम्परेचर 10 से 55 है और हमने ग्राफ में 80 तक की डिजिट ली है, तो हम 80 का हाफ 40 ले लिया और बीच में इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो 40 से जो पहले का टेम्परेचर है 10 टू 40, ये क्या है, ऑप्टिमम टेम्परेचर है जो हमने थ्योरी में पढ़ लिया, इसलिए इस पर हमने लिखा है ऑप्टिमम टेम्परेचर और एक्टिव। लेकिन 40 के बाद 50 तक मानो, अगर 50 से ज़्यादा बढ़ता है, 60 से ज़्यादा, जैसे लिखा था 60 से अधिक टेम्परेचर पर ये नष्ट हो जाता है, तो हमने इसके बाद लिख दिया कम्प्लीटली इनएक्टिव, क्योंकि इतना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा है तो हमारा एंजाइम तो डिस्ट्रॉय हो गया, तो इसलिए 40 तक ग्राफ में एक्टिव एंड 40 के बाद इनएक्टिव। नीचे आप ग्राफ बना के लिखोगे effect of temperature on enzyme, ठीक है, टेम्परेचर का इफेक्ट एंजाइम पर। नेक्स्ट ग्राफ है ऑप्टिमम पीएच का। ऑप्टिमम पीएच का ग्राफ ये है, इसमें भी हमें सेफ सेम ग्राफ बनाना है। इधर 25 से लेकर 100, 25, 50, 75, 100 ये डिजिट लिखनी है। नीचे 3, 6, 9, 12 ये लिखनी है। अब थ्योरी में एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कि एच एंजाइम एक स्पेशल पीएच वैल्यू पर हाईली एक्टिव होता है जो थी 7.0, ऑप्टिमम पीएच था 7.0। तो हमने यहाँ पे 3, 6, 9, 12, तो हमने 6 और 9 के बीच डैश लगाया है, तो इसके बीच क्या आ रहा होगा, 7 आ रहा होगा, 8 आ रहा होगा, 3, 6, 9, 8। अब 6 और 9 के बीच क्या आ रहा होगा, 7, 8। ओके, तो हमें पता है कि 7.0 क्या है, ऑप्टिमम पीएच है, तो हमने 6 और 9 के बीच डैश डैश करके इसका पार्टीशन कर दिया और राइट साइड लिख दिया ऑप्टिमम पीएच एक्टिव, क्योंकि हमें पता है 7.0 था तो 7.0 अगर बाई चांस यहाँ पे 7 आ रहा है, यहाँ पर 8 आ रहा है, ठीक है, तो 7 से 12 तक या इससे आगे तक क्या होगा, ऑप्टिमम पीएच, इसलिए यहाँ लिखा है हमने ऑप्टिमम पीएच एंड एक्टिव। तो इस ग्राफ में हमने यही जो हमने थ्योरी में लिखा है वही हमें ग्राफ में बनाना है। जैसे हमने इसमें 7.0 लिखा था ऑप्टिमम पीएच, तो हमने 3 से 12 तक लिखा और 6 और 9 के बीच डैश डैश करके लगा दिया। तो 6 और 9 के बीच अगर यहाँ 7 और 8 भी आ रहा है तो 7 8 के बाद, 7 के बाद 8 आ रहा है, तो 7.0 तो आ ही गया, तो इसलिए हमने इसको इसके आगे ऑप्टिमम पीएच एक्टिव लिखा है। तो ये ग्राफ बहुत इजी है, इसमें कोई रटने की ज़रूरत नहीं है, जो आपने थ्योरी में लिखा है सेम वही आपने ग्राफ में बनाना है। टेम्परेचर के बाद हेडिंग के बाद टेम्परेचर वाला और ऑप्टिमम पीएच के बाद ऑप्टिमम वाला, और इस ग्राफ के नीचे लिखना है effect of optimum pH on enzyme. Okay, तो ये हो गया आपका कंप्लीट। एंजाइम को प्रभावित करने वाले कारक ये 3 नंबर में आते हैं और अगर ये लॉन्ग में आता है तो इसके साथ आपका क्वेश्चन ऐड होकर आता है। और एक बात कि जैसे एंजाइम वाले चैप्टर में इस बार आपके प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स, फैट ये सब ऐड किए हुए हैं। ये सब जो चीज़ें हैं फैट, प्रोटीन, ये सब मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ। आपका 11th का एक चैप्टर है जैव अणु बायोमोलिक्यूल, तो आप प्लेलिस्ट चेक करो, उसमें अगर आप पढ़ना चाहते हो DNA, RNA, carbohydrates, protein, polysaccharide, monosaccharides, मैं सब पढ़ा चुकी हूँ, टीआरएनए, एमआरएनए। आप प्लेलिस्ट चेक कर लो, आपको लिंक या फिर लिंक देख लीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जैव अणु चैप्टर से मैंने चैप्टर में सब पढ़ा रखा है और एंजाइम वाला चैप्टर ये हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। और प्रोटीन वगैरह मैंने सब पढ़ा दिया है जैव अणु चैप्टर में। सो अब नेक्स्ट हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ये चैप्टर हो गया आपका एंड। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.